शीतकालीन सत्र के अंतिम दिन के प्रश्नकाल की कार्यवाही भाजपा के वरिष्ठ नेता बाबूलाल मरांडी के मसले पर हंगामे की भेंट चढ़ गई। इस वक्त हमारे साथ भाजपा के वरिष्ठ नेता और मुख्य सचेतक बिरंची नारायण जी हैं। हम उनसे जानना चाहेंगे कि आज सदन में ये बार बार मांग उठता रहा कि बाबूलाल मरांडी जी ने आसन की अवमानना की है और उन पर कार्रवाई की जानी चाहिए। आप लोग इसका विरोध कर रहे थे, आप थोड़ा बताइए इसके बारे में।
देखिए, ये बहुत ही दुखद है। पिछले चार साल से बाबूलाल मरांडी जी हाथ उठाते रहे और एक बार भी अध्यक्ष जी ने उन्हें बोलने नहीं दिया, सिर्फ एक बार बोला सूचना के दरमियान, सूचना एक बार। अब सवाल उठता है कि वो भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया मानता है। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के विधायक के नाते वोट दिया, लेकिन विधानसभा अध्यक्ष जी नहीं मानते हैं, वो राजनीति कर रहे हैं। अध्यक्ष का जो आसन है वो न्याय का आसन है। अध्यक्ष सिर्फ जेएमएम और कांग्रेस ने नहीं बनाया, उसे उन्हें वो सर्वसम्मत अध्यक्ष हैं, उन्हें भारतीय जनता पार्टी ने भी अध्यक्ष बनाया। ऐसे में उनको न्याय करना चाहिए, लेकिन वो प्रदीप यादव जी के इशारे पर काम करते हैं। ठीक प्रदीप यादव जी को अपने सामने बिठाया है। प्रदीप यादव जी कहते हैं स्टैंड अप तो स्टैंड अप, सीट डाउन तो सीट डाउन, वो कहते हैं यस तो यस, नो तो नो। अरे भाई, कभी आप प्रदीप यादव की बात पर चलते हैं, कभी आप पुर्जा मंगवाते हैं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी से, आप अपने विवेक का इस्तेमाल क्यों नहीं करते? बाबूलाल मरांडी सिर्फ जेएमएम, सिर्फ जेबीएम और बीजेपी के विषय नहीं है। बाबूलाल मरांडी एक विधायक भी हैं इस सदन के, और बाबूलाल मरांडी झारखंड के वरिष्ठ नेता हैं, राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री हैं। यदि वो कुछ बात करेंगे तो ओछी बात नहीं करेंगे, कोई कोई ऐसी हरकत नहीं करेंगे जिससे सदन शर्मसार हो। यदि कोई बात करेंगे तो राज्य के हित में करेंगे, वो राज्य को दिशा देने की बात करेंगे। तो जिस प्रकार से बाबूलाल मरांडी जी के संदर्भ में प्रदीप यादव जी ने कहा है कि विशेषाधिकार हनन का मामला चलाना चाहिए, ये शर्म का विषय है। और प्रदीप यादव जी ऐसा कृतज्ञ व्यक्ति जिसको प्रदीप यादव को प्रदीप यादव बनाने में बाबूलाल मरांडी जी ने वो भूमिका निभाई है, वो वर्णन से परे है। बाबूलाल मरांडी जी ने उनको अपने प्रथम मुख्यमंत्रित्व काल में इस राज्य का शिक्षा मंत्री बना के उन्हें एक पहचान दी थी। और जो व्यक्ति इस बात को भूल गया कि मुझे एक पहचान देने का काम, कितने ऐसे विधायक हैं, मैं खुद पहली बार विधायक था, प्रदीप यादव भी पहली बार विधायक बन के मंत्री बने, जो रघुवर दास जी ने मुझे तो मंत्री नहीं बनाया। कितने ऐसे विधायक हैं जो मंत्री बन गए, उनकी एक पहचान बन गई। अमर अमर बावरी जी मंत्री बन गए पहली बार में, दूसरी बार में आज नेता प्रतिपक्ष हैं। तो अगर प्रदीप यादव जी को मंत्री नहीं बनाया जाता तो कहीं खो जाते प्रदीप यादव जी। उनको यह एहसान मानना चाहिए, तो वो कृतज्ञता की पराकाष्ठा कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन लेकिन बिरंची साहब, आज जब ये इस इस विषय पर चर्चा हुई तो संसदीय कार्य मंत्री ने भी कहा कि बाहर में उन्होंने जो कहा वो अवमानना का विषय बनता है और स्पीकर कह रहे हैं कि हम नियमानुकूल इस पर देखेंगे, विचार करेंगे। आपको क्या लग रहा है?
देखिए, मुझे ऐसा, मैंने पहले ही कहा कि स्पीकर के पास अपना कोई विवेक नहीं है, मुझे ऐसा लग रहा है। और कोई Jharkhand Vidhansabha के ये पहले स्पीकर नहीं है। इंदर सिंह नामधारी जी को भी सदन ने देखा है। हम लोग इंदर सिंह नामधारी जी के क्रियाकलाप को लाइब्रेरी के अंदर जाकर पढ़ते रहे। तो कभी-कभी सोचता हूँ कि क्या स्पीकर के व्यवहार में, आचार में, विचार में, विद्वता में, सोच में इतना गिरावट आएगा कि स्पीकर कभी प्रदीप यादव से सलाह लेंगे, कभी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की तरफ ताकेंगे। तो ये बहुत ही शर्म का विषय है हम विधायकों के लिए भी, और ये बहुत ही दुखद है। हम ही, हमारा ही उदाहरण लीजिए ना कि हम लोगों ने ऐसा क्या कि इससे ज़्यादा तो हंगामा बहुत हुआ सदन में, और मेरे और भानु जी के, प्रदीप जेपी पटेल जी के निलंबन के बाद लगातार हंगामा हो रहा है। कल तो खूब हंगामा हुआ, आज भी हंगामा हुआ। तो आप आज निलंब, निलंबित क्यों नहीं कर दिया? तो कल आपने इसीलिए निलंबित किया कि कल प्रदीप यादव जी ने और मिथिलेश ठाकुर जी ने कहा कि नहीं, इनको भी निलंबित करना चाहिए केंद्र के तर्ज पर, दिल्ली के तर्ज पर। तो प्रदीप यादव जी का इशारा आपने सुना और मिथिलेश ठाकुर का मतलब शैडो मुख्यमंत्री। तो जब स्पीकर दूसरे के दिमाग से चलेंगे तो Jharkhand Vidhansabha का भगवान ही मालिक है।
एक सवाल अभी बिरंची जी बहुत अभी बन रहा है कि सीएम के खिलाफ छह सम्मन के बाद आप लोग बार बार कह रहे हैं कि उनको जाना चाहिए था, और जो जानकारी है कि ईडी के अंदर हलचल है, गतिविधि बढ़ी हुई है, क्या लग रहा है कि झारखंड में संवैधानिक संकट उत्पन्न होने वाला है?
देखिए, यदि झारखंड में किसी भी प्रकार का संवैधानिक संकट उत्पन्न होता है तो उसकी जवाबदेही सिर्फ एक व्यक्ति के ऊपर है और वो है हेमंत सोरेन जी खुद। सवाल उठता है कि जिस व्यक्ति ने संविधान के रक्षा की शपथ ली हो, वो व्यक्ति एक संवैधानिक संस्था को दरकिनार क्यों कर, करेगा, कैसे कर सकता है? एक बार नहीं, दो बार नहीं, छह छह बार आपको नोटिस मिला है। आप अगर निर्दोष हैं तो आप जाइए और जाकर साबित करिए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। फिर झारखंड की जो साढ़े तीन करोड़ जनता, और सिर्फ झारखंड की जनता नहीं, अब तो देश की जनता सवाल करने लगी है कि आखिर मुख्यमंत्री भगोड़ा सा व्यवहार क्यों कर रहे हैं। ये पूरे देश के लिए अपमानजनक है। वो मुख्यमंत्री सिर्फ झारखंड मुक्ति मोर्चा के नहीं है, सिर्फ कांग्रेस के नहीं है, सिर्फ आरजेडी के नहीं है, झारखंड की साढ़े तीन करोड़ लगभग आबादी के मुख्यमंत्री हैं। इसलिए अगर संवैधानिक संकट उत्पन्न होता है तो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ हेमंत सोरेन जी जिम्मेवार हैं, दूसरा कोई जिम्मेवार नहीं।
सीएम तो कह रहे हैं कि आदिवासी के ज़मीन का क्या वैल्यू होता है, मैं आदिवासी समाज से आता हूँ, ये लोग बेवजह मेरे पीछे ईडी और एजेंसियों को दौड़ा रहे हैं। वो तो आप पे टारगेट कर रहे हैं कि आप लोग उनके पीछे पड़े हुए हैं।
देखिए, चोर जब, चोर की चोरी जब पकड़ी जाती है तो वह निर्दोष साबित करने के लिए जोर जोर से हल्ला करता है और कहता है कि मैं चोर नहीं हूँ। वो आदिवासियत की दुहाई न दें। झारखंड में भारतीय जनता पार्टी से बड़ा आदिवासियों का शुभचिंतक और इस देश में शुभचिंतक कोई नहीं है। झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी को भारतीय जनता पार्टी ने मुख्यमंत्री बनाया।
दूसरे मुख्यमंत्री के रूप में अर्जुन मुंडा जी भी आदिवासी हैं, आज केंद्र में केंद्रीय मंत्री हैं, दो दो विभाग संभाल रहे हैं। पड़ोसी राज्य में अभी जो तीन प्रदेशों में हमारी सरकार बनी, वहाँ भी हमने आदिवासी को मुख्यमंत्री बनाया। उसके पहले केंद्र में राष्ट्रपति महिला द्रौपदी मुर्मू जी को, आदिवासी को भारतीय जनता पार्टी ने बनाया। तो इस दलील को न झारखंड मानने को तैयार है, न देश मानने को तैयार है। देश और झारखंड सिर्फ ये जानना चाहता है कि आखिर वो तिथि कब कौन सी है जब कानून का पालन करने के लिए संवैधानिक पद पर बैठा व्यक्ति संवैधानिक संस्था का सम्मान करेगा और ईडी के दफ्तर में जाकर अपनी हाजिरी बजाएगा, अपनी बात रखेगा।
सरकार चार साल के अपनी उपलब्धि गिनाने की तैयारी कर रही है और सरयू राय जी राजनीति के चाणक्य कहे जाते हैं, ठीक है आपके साथ नहीं है, उन्होंने एक अपना अनुमान जताया है कि ये सरकार चार साल पूरा नहीं कर पाएगी, ऐसा लग रहा है। क्या लग रहा है, हम लोग देखने वाले हैं एंड दिसंबर या नहीं सरकार को?
देखिए देखिए मैं कोई भविष्यवक्ता तो हूँ नहीं, लेकिन जिस तरह से मुख्यमंत्री जी अपनी श्रीमती जी को विधानसभा घुमा रहे हैं, एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा सुना कि एक एक कक्ष घुमाया, दिखाया, समझा रहे हैं, बुझा रहे हैं, वो संकेत कुछ और दे रहा है। तो अब मुख्यमंत्री जी का ये अपना विशेषाधिकार है, वो किसको सत्ता की चाबी सौंपते हैं, इस पर मैं कुछ नहीं कहूँगा। लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि अगर ऐसा कुछ होता है तो झारखंड मुक्ति मोर्चा में भी कई टुकड़े होंगे। और मुझे पूरा विश्वास है कि ये सरकार अपने कुकर्मों के वजह से गिरेगी, ये, ये सरकार अपना कार्यकाल पूरा नहीं करेगी।
Thank you, thank you Biranchi साहब। देखिए, सारे नेता इस ओर इशारा कर रहे हैं और जो हाल के दिनों में जिस तरह की गतिविधियां हुई हैं वो इसका कारण बनी है चर्चा का। अब सरकार ये कब तक है, मुख्यमंत्री कब तक अपने पद पर हैं, रहते हैं हेमंत सोरेन, ये सब कुछ ईडी के हाथ में है और ईडी क्या करने वाली है इस पर सिर्फ कयास लगाए जा रहे हैं। लेकिन कयास में एक इशारा जो छिपा हुआ है वो बता रहा है कि बहुत बड़ा कुछ झारखंड में होने वाला है। और एक बात जो नई इन्होंने जोड़ दी बिरंची साहब ने कि ऐसा ना हो कि झामुमो भी टूट जाए। तो अब देखना है कि आने वाले समय में क्या होता है। लेकिन एक बात है कि बाबूलाल मरांडी के मसले पर जिस तरीके से भाजपा के विधायक मुखर होकर आज एकजुटता सदन के अंदर दिखाई, ये बता रहा है कि झारखंड की राजनीति आने वाले समय में बहुत आक्रामक होने वाली है, क्योंकि अब ये स्टेट एक तरीके से इलेक्शन मोड में उतर चुका है। राजेश कुमार सिंह, ETV Bharat, रांची।